नशा ये सरकार का नशा है और नशा कुछ इस तरह से चढ़ा है कि ना ये चीखें कानों तक पहुँच रही हैं, ना ये दर्द, ना ये बच्चों का अपने पिता को खोना, ना ये महिलाओं का अपने पति को खोना, कुछ भी नहीं पहुँच रहा है। कोई माँ अपने बेटे के लिए रो रही होगी तो सुन लीजिए नीतीश कुमार को, वो बता रहे हैं कि पिएगा तो मरेगा ही। ये एक ऐसे राज्य के मुख्यमंत्री जहाँ पर शराबबंदी है, कई प्रश्न खड़े होते हैं, लेकिन उनका मुकाबला कैसे हो, क्योंकि यहाँ तो गुस्सा और उसी के साथ पलटवार की पूरी राजनीति चल रही है जो हावी है ऐसे मुद्दे पर। हमारे साथ Nityanand Rai जी इस वक्त जुड़ रहे हैं, जो कि केंद्रीय मंत्री हैं, बिहार से ही आते हैं। राय साहब, मेरा पहला सवाल आपसे यही है कि अब तो ठीक है आप दस प्रश्न करेंगे, लेकिन नीतीश कुमार हो वो उल्टा कह रहे हैं कि जो पिएगा वो मरेगा। इधर आप Tejashwi Yadav को देखिए, वो आपको याद दिला रहे हैं कि गोपालगंज में जब आप सरकार में थे ऐसी घटना घटी थी, तब आप लोगों ने चुप्पी साध ली थी। क्या जवाब है? क्या शराबबंदी से हो रही मौतों पर राजनीति की किस धुरी पर आप खड़े हैं, उसके हिसाब से स्टैंड लिया जाएगा? राय साहब,
देखिए, बिहार में नीतीश जी की शराब नीति असफल है। अवैध एवं जहरीली शराब में शासन, प्रशासन और पुलिस संलिप्त है। सरकार हाथ पर हाथ धरे बैठी है, बहरी हो गई है, गूँगी हो गई है और निकम्मी हो गई है। दोषी पकड़े नहीं जाते एवं निर्दोष निर्दोष गरीब लोगों पर कार्रवाई होती है। छपरा में जहरीली शराब पीने से कई दर्जन लोगों की मौत हो गई। मुख्यमंत्री जी का यह अशोभनीय बयान, शराब पियोगे तो मरोगे, यह उनका निर्दयी एवं असंवेदनशील बयान है, जिसकी जितनी भर्त्सना की जाए वह कम है। छपरा की तरह सैकड़ों इस प्रकार की घटनाएँ बिहार में हो चुकी है, हजारों लोगों की मौत हो चुकी है। सभी प्रकार की असफलताओं से एवं गलत लोगों से घिरे रहने के कारण नीतीश जी हताश एवं निराश हो चुके हैं और हताशा और निराशा में इस प्रकार का बयान दिया जा रहा है। तेजस्वी जी जो कहते हैं कि यह सियासी ड्रामा है, तेजस्वी जी आपको भी समझना चाहिए, नीतीश जी आपको भी समझना चाहिए और बिहार की जनता के प्रति आपकी दर्द होनी चाहिए। जनता के प्रति दर्द नहीं है, जनता के जीवन से आपको मतलब नहीं है। बिहार की जनता देख रही है और आज उस परिवार के दुख दर्द में आपको संवेदनशील होना चाहिए, तो आप लोग निर्दयी बने हैं, दोषियों पर कार्रवाई नहीं कर रहे हैं, अपनी दोष को छुपाने के लिए तरह तरह की बातें कर रहे हैं।
पर यह दर्द कहीं आपके लिए राजनीति की सीढ़ी तो नहीं है बिहार में बीजेपी के लिए?
जी आ, आवाज नहीं आ रही है, जरा एक मिनट और कृपया दोबारा।
ये दर्द जो लोगों की कराहे हैं, एक बार सुनाइए जरा, जो तस्वीरें हैं, आवाज आ रही है मिस्टर राय?
हेलो,
ये दर्द आपके लिए राजनीति की सीढ़ी तो नहीं बन रही बीजेपी के लिए बिहार में?
नहीं, बिल्कुल नहीं। भारतीय जनता पार्टी के लिए यह बहुत ही संवेदनशील विषय है। भारतीय जनता पार्टी बहुत ही दुखी है। जब भी इस प्रकार की घटना होती है तो भारतीय जनता पार्टी उसको गंभीरता से लेती है और उन लोगों के साथ जिनके साथ घटना घटती है उनके साथ खड़ी होती है। इस दुख की घड़ी में हम उनके साथ हैं। भारतीय जनता पार्टी का इसमें कोई सियासी चाल नहीं है, न नीयत है। नीयत तो खराब नीतीश जी की सरकार की है कि गलत लोकप्रियता से गलत लोकप्रियता चाहते हैं और अपनी असफलताओं को छुपाने का प्रयास करते हैं। भारतीय जनता पार्टी की नीयत एकदम साफ है। शराब शराबबंदी होनी चाहिए, लेकिन शराबबंदी की नीति गलत है। निर्दोष लोगों पर कार्रवाई होती है, यह काफी बुरा है। और शराब पीकर लोग मर रहे हैं और सरकार सोई रहे और उस पर इस प्रकार के निर्दयपूर्ण बयान करे, यह तो बहुत गड़बड़ है। नीतीश जी आपा खो बैठे।
धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। आपने बीच में एक लाइन कही थी कि शराबबंदी गलत है, कि शराबबंदी गलत है, अगर आप लोगों की सरकार आएगी वहां बिहार में तो शराबबंदी को खत्म करेंगे।
नहीं नहीं नहीं, मैंने शराबबंदी गलत है नहीं कहा। मैं शराबबंदी की नीति जो नीतीश जी की है वह नीति गलत है।
हाँ, हाँ,
शराबबंदी का समर्थन हम लोग करते हैं, शराबबंदी होनी चाहिए।
ठीक, हम्म,
जिस समय शराबबंदी हुआ था उस समय भी हम लोग विपक्ष में थे, तब भी हम लोग शराबबंदी का, मैं उसमें प्रदेश अध्यक्ष था और शराबबंदी हो इसका हम लोग ने समर्थन किया था।
ठीक, ठीक है,
लेकिन इनकी सस्ती लोकप्रियता हासिल हो इसके लिए इनकी नीयत में जो खोट है उसके कारण शराबबंदी की यह नीति सफल नहीं हो रही।
ठीक है। बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। Nityanand Rai गृह राज्य मंत्री को आप सुन रहे थे, जो नीतीश सरकार को कटघरे में खड़ा कर रहे थे।